अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम फिर आ गए हैं एक और न्यू रेसिपी के साथ। आज हम बनाएंगे गुलगुले की रेसिपी, यानी कि गेहूं के आटे की मालपुए की, जो खाने में लगता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और शानदार। आप देख सकते हैं ये देखने में कितना ज़्यादा शानदार लगता है। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है आटा। मैंने यहाँ पर लिया था चार कप आटा। इसको देखिए, मैं इसमें डाल दूँगी चीनी। अगर आपने चार कप आटा लिया है तो आप इसमें आधी कटोरी चीनी डाल दीजिए और मीठा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना मीठा आपको खाना है। इसके बाद मैंने लिया था इलायची, चार पांच इलायची को मैंने अच्छे से कूट लिया था, इसको मैंने आटे में डाल दिया है। इसके बाद मैंने लिया था पानी। पानी में भी मैंने एक कप चीनी डाली थी, उसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया था और उसकी चाशनी बनाकर तैयार कर ली थी। तो आटे में डाल देंगे हम पानी को और हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। हमें एकदम से पूरा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े और हमें इसे लगातार चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं मैं इसे लगातार चलाते रहूँगी ताकि जो हमारे सारे लम्स हैं वो अच्छे से मिट जाए और हमें एक स्मूथ बेस बनकर हमारा तैयार हो जाए। हमें बिल्कुल स्मूथ वाला पेस्ट बनाना है। इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया एक गिलास दूध। इसे जो हमारे गुलगुले हैं बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो इसलिए दूध डालना बिल्कुल भी ना भूलें। इसको मैं हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो आप देख सकते हैं हमारा जो पेस्ट है वो बनकर तैयार हो चुका है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये कितना स्मूथ है और ये बिल्कुल भी चलाने में इसको दिक्कत नहीं रही होता। आपको इसको आटे को ऐसे इसका पेस्ट बनाकर तैयार करना है। इसके बाद मैंने लिया है कढ़ाई में तेल, इसको कर लिया है अच्छे से गर्म और इसमें मैं अपने गुलगुलों को अच्छे से डाल दूंगी। हमने लेना है थोड़ा सा आटा और उसे लेकर गरम तेल में डाल देना है। तेल को आपको गरम गैस पर ही रखना है, तेज़ आंच पर, ताकि जो हमारा तेल है वो बिल्कुल भी ठंडा ना हो और हमारे तेज़ आंच के गैस पर ही गुलगुले बनकर तैयार होते हैं। तो हमारे जो गुलगुले हैं एक तरफ से अच्छे से सिक चुके हैं। अब आपको इसे दूसरी तरफ से सेक लेना है। इनको आपको ज़्यादा नहीं सेकना है, सिर्फ गोल्डन फ्राई होने तक ही सेकना है ताकि ये सॉफ्ट बने रहें और बिल्कुल भी टाइट ना हो। तो आप देख सकते हैं हमारे जो गुलगुले हैं वो अच्छे से एक तरफ से सिक चुके हैं। अब मैं इनको पलट दूंगी और दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, अब हम चम्मच की मदद से इसका जो तेल है उसे हम अच्छे से निकाल लेंगे और इसको हम अच्छे से दो चम्मचों के बीच में दबाकर तेल को निकाल के साइड में रख देंगे। आप देख सकते हैं मैंने सारे गुलगुलों का तेल अच्छे से निकाल लिया और मैंने इसे एक प्लेट में निकाल कर रख दिया है। इसके बाद हम इसे कर देंगे थोड़ा सा डेकोरेट। मैंने इस पर डाल दिया है नारियल का बुरादा, इनसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और हमारे सभी गुलगुले बनकर हो चुके हैं तैयार। आप इन्हें मालपुआ भी कह सकते हैं और ये देखने में लग रहे हैं बहुत ज़्यादा शानदार और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, हमारी रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें। Thank you.